में त्रोस सीधी सी बात है कि यदि आज हम मनुश्य के स्वरूप में इस प्रित्विप पर उपस्तित है तो उसका कारण ये है कि हमने इस प्रित्विप पर जन्म लिया है दोस्तों हम खुद भी ये नहीं जानते कि हम कितनी बार और किस किस वरूप में प्रित्विप पर जन्म ले चुके हैं और हमारी कितनी बार मृत्यु हो चुकी है दोस्तों हम दुखों से भरे हुए माया बंद संसार में जन्म और मृत्यों के चक्र में फसे हुए है आप स्वयम ही सोचे कि आप अपने जीवन में किन किन प्रकार के दुखों से बीडित है और ऐसी बुरी परिस्तितियों में से स्वयम को निकालने के लिए आप कितने प्रयत्न कर रहे हैं दोस्तों वास्ताव में सत्य तो ये है कि हम चाहे कितने भी कोशिश करें पर हम प्रित्वी पर जितने भी समय के लिए जिस भी स्वरूप में मौजूद है उसके अनुसार दुख और कश्ट तो हमें भूग नहीं पड़ेंगे लेकिन भला कौन इस प्रकार की परिस्तिते में हमेशा के लिए रहना चाहेगा इसलिए भगवान श्री कृष्ण श्रीमत भगवत गीता के आठवे अध्या के पंद्रहवे श्लोप में बताते है अर्था श्री कृष्ण कह रहे है कि मुझे प्राप्ट करके महान आत्माय फिर कभी भी इस संसार में पुन जन्म ही नहीं लेती ऐसा संसार जो अनीती और दुखों से भरा हुआ है और ये आत्माय पुन संसार में दुख पोगने के लिए इसलिए नहीं आती क्योंकि वे पोड़ सित्य प्राप्ट कर चुकी होती है अब दोस्तो यहां पर पोड़ सित्य क्या होती है ये जानना भी बहुत जरूरी है दोस्तो श्री क्रिष्ण का परमधाम भले ही हमारी पहुतिक त्रिष्टी से परे है और अवर्णनिय है लेकिन यही हमारा अंतिम गंतव्य है और यही हमारा अंतिम लक्ष भी है यदि हम सदा सदा के लिए दुखों से खुद को दूर करना चाहते हैं मित्रो क्रिष्ण कॉंशिसनेस या फिर क्रिष्ण भावनाम रित यही पूर्ण सिद्धी प्राप्त करने का एक मात्र साधन है जैसे जैसे क्रिष्ण कॉंशिसनेस में हमारी भक्ती और बढ़ती है विक्सित होती है वैसे वैसे क्रिष्ण प्रेम के कारण अंत में कोई भी इच्छा शेश नहीं रहती यदि हम अन्तमी कुछ चाहती भी है तो वो है केवल श्री कृष्ण और उनका सामिप्य अन्य कुछ भी नहीं और यही स्तिती पोड़ सिद्धी कहलाती है कि जिसके मिलने के बाद इस भौतिक संसार में पुना लोटने का कोई भी कारण शेश नही श्रीमत भगवत गीता में हमारे सभी प्रकार के दुखों का एक मात्र सचोट निवारण दिया है अगर आज का वीडियो पसंद आया हूँ तो वीडियो को लाइक, शेर और कमेंट ज़रूर करें ऐसे ही इंट्रेस्टिंग और नॉलेजिबल वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल दी इन पूर्शन को सब्सक्राइब करना ना भूले मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए थैंक्स पर वाचेक